नमस्कार, आप सभी का स्वागत है bhilwara lokvani में। आज भीलवाड़ा के कुछ पेरेंट्स द्वारा जिला कलेक्ट्री कार्यालय में एक ज्ञापन सौंपा गया, जिसमें उनकी मांग है कि भीलवाड़ा के इकतीस स्कूलों की व्यापक रूप से जांच कराई जाए, क्योंकि वहां पर मुनाफाखोरी करी जा रही है और लॉकडाउन के बाद भी स्कूल की फ़ीस बढ़ाकर उनसे फ़ीस मांगी जा रही है। भीलवाड़ा में भी अब जयपुर की तर्ज पर नो स्कूल नो फीस की बात कही गई। उनका कहना है कि जब स्कूल सिर्फ ऑनलाइन पढ़ा रहा है तो इतनी बढ़ोतरी फ़ीस क्यों ली जा रही है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि अगर स्कूल की फ़ीस को कम नहीं किया गया तो भीलवाड़ा में आमरण अनशन किया जाएगा या भीलवाड़ा को बंद करने की भी चेतावनी पेरेंट्स ने दी है। इसके अलावा उनकी मांग है कि फीस को कम करा जाए और उचित फीस लेकर ही आगे की पढ़ाई शुरू करी जाए।
फीस नहीं देंगे, लेकिन ये तो बीस बीस परसेंट। सभी निजी स्कूलों द्वारा फीस जमा कराने के लिए अभिभावकों पर बनाया जा रहा दबाव के खिलाफ बत्तीस स्कूलों के अभिभावक अभिभावक संघर्ष समिति के बैनर तले एक ज्ञापन देने आज कलेक्टर साहब को ज्ञापन देने आए हैं। सभी स्कूलों द्वारा इस महामारी के काल में भी जहां आर्थिक व्यवस्था डगमगा गई है, तो अभिभावकों की नौकरी चली गई है, बिजनेस खत्म हो गए हैं, उसके बाद में भी स्कूल अपनी मनमानी के खिलाफ नहीं हट रहा है और बीस परसेंट दस से बीस परसेंट तक फीस बढ़ोतरी कर रहा है। जहां अभिभावक एक तरफ ये कह रहा है कि हम फीस नहीं देंगे और वहीं दूसरी तरफ स्कूल वाले फीस बढ़ा के फीस मांगी कर रहे हैं और दबाव बनाया जा रहा है। सभी स्कूलों की दस साल की ऑडिट की मांग करते हैं कि दस साल की ऑडिट मंगाई जाए और इनकी ऑडिट की निष्पक्ष जांच की जाए तो दूध का दूध और पानी का पानी सामने आ जाएगा कि स्कूलों के पास पैसा नहीं है, ऐसा कहती है। जब पैसा नहीं है तो बड़े बड़े विज्ञापन अखबारों में किस, किस कैसे दिया जाता है। जब ये मान्यता लेते हैं तब इन, एक सर्टिफिकेट इनसे लिया जाता है कि नो प्रॉफिट नो लॉस, कि हम बिना लाभ हानि के काम करेंगे। तो जिनके पास लाभ नहीं है तो फिर ये विज्ञापन बड़े बड़े विज्ञापन कहाँ से देती है। और इतनी बार अधिकारियों को शिकायत करने के बाद भी अधिकारी आंख मूंद के बैठे हैं, यानी कि कहीं ना कहीं उनसे मिली भगत तो है ही है, ये मान के चलो। फीस जमा नहीं होने पर अभिभावकों की ऑनलाइन क्लासें बंद करने की धमकी दे रहे हैं, जबकि राज्य सरकार ने ये कह दिया है कि अभी कोई स्कूल फीस के लिए दबाव नहीं बना सकता है। अगर अभिभावक राजी है तो करा दे, लेकिन अभिभावकों पर दबाव नहीं बनाया जा सकता है, ऑनलाइन क्लासें बंद नहीं की जा सकती है। हमने सोलह तारीख को भी ज्ञापन दिया, उसमें कहा है कि पाँच साल से पाँचवीं क्लास से छोटे बच्चों की सबकी ऑनलाइन क्लासें बंद की जाए, क्योंकि उनके छोटे बच्चे न तो मोबाइल में समझते हैं और आंखें पर इतना लोड पड़ता है, आंखें खराब होती है। हम ये चाहते हैं कि कोरोना की दवाई नहीं बने और जब तक स्कूल नहीं खुले तब तक कोई फीस नहीं ली जाए। स्कूल खुलने के बाद फीस ली जाए, उससे पहले कोई फीस नहीं ली, ली जाए। सात दिन के अंदर हमने कलेक्टर साहब को ये लिखा है कि सात दिन के अंदर यदि कार्रवाई नहीं होती है तो अभिभावक भीलवाड़ा बंद और अनशन और अनशन करने के लिए भी तैयार है, ऐसा कदम उठाने के लिए, और उसकी सारी जिम्मेदारी प्रशासन की होगी, शिक्षा विभाग और प्रशासन की होगी, जो क्योंकि शिक्षा विभाग बिल्कुल आंख मूंद करके बैठा है। व्हाट्सएप पे इतने मैसेज करने के बाद में भी, उनको शिकायत करने के बाद में भी उनकी तरफ से किसी प्रकार की कोई कार्यवाही नहीं होती है। इसलिए स्कूल माफिया बहुत जोरों पे दादागिरी पे उतरा हुआ है। कोई अकेला अभिभावक जाके स्कूल में बात करने से भी हिचकिचाता है, क्योंकि उसे टी सी काटने की या ऑनलाइन बंद करने की ऐसी धमकियां दी जाती है। तो हम सात दिन का समय दिया है कलेक्टर साहब को, यदि सात दिन के अंदर इसका निष्कर्ष नहीं निकलता है तो अभिभावक भीलवाड़ा बंद या फिर अनशन जैसी कार्रवाई करेगा और उसके लिए प्रशासन जिम्मेदार होगा, न कि ये अभिभावक जिम्मेदार होंगे।
जहां एक तरफ कोविड नाइन्टीन कोरोना काल चल रहा है, व्यापार उद्योग धंधे सारे के बराबर चल रहे हैं और बहुत ही संकट की स्थिति है, और दूसरी ओर मनमानी करते हुए स्कूल प्रशासन लगातार ऐसा दबाव बना रहा है कि जब तक आप फीस जमा नहीं कराएंगे तो आपके बच्चों को न तो हम पासवर्ड देंगे न ऑनलाइन क्लास चालू कराएंगे। कहाँ से पैसा लाएं जब आप सबको पता है न तो नौकरी है न हमारे पास व्यापार है, उद्योग धंधे संकट की स्थिति में है। और बार बार ये कहना कि जब तक आपने पैसा नहीं कराया तो आपके बच्चों को एडमिशन नहीं दिया जाएगा और न I D password दिया जाएगा। हम कहते हैं कि नो स्कूल नो फीस, ऐसा कौन सी मान्यता है जहां पे हम स्कूल भी पढ़ाई भी नहीं कर रहे हैं और बच्चे पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं और हम स्कूल की फीस जमा कराएं। यह कहाँ का न्याय और कहाँ का नियम है। मैं आप सबसे कहना चाहता हूं कि ये हमारे एक जने की समस्या नहीं है, एक स्कूल की समस्या नहीं, पूरे भीलवाड़ा जिले की समस्या है। इसका निस्तारण होना चाहिए। जब तक स्कूल चालू नहीं हो तब तक स्कूल की फीस नहीं ली जाए। अगर यदि आप ऑनलाइन क्लासेस करना चाहते हैं तो उसका जो भी वाजिब जो भी पैसा बनता हो वो पैसा लिया जाए, जिससे आने वाले जो संकट है वो कम हो सके। धन्यवाद।
कि बच्चों का क्या किस तरह से रहा उनका, और पेरेंट्स बहुत ज़्यादा परेशान है इस चीज़ को लेकर। फीस कोई पेरेंट्स अभी जिनकी जॉब पे अभी नहीं जा पा रहे हैं उनको भी उन वो बार बार प्रेशराइज किया जा रहा है, तो वो नहीं दे सकते। तो हम यही चाहते हैं बस कि
कुछ समय पहले पेरेंट्स मीटिंग की गाइडलाइंस के अनुसार, राज्य सरकार की गाइडलाइंस के अनुसार मना किया था कि किसी भी प्रकार की गैदरिंग स्कूलों में नहीं हो, फिर भी स्कूलों में पेरेंट्स मीटिंग की जा रही है और अभिभावकों को बुलाया जा रहा है, उनको वहाँ वो रसीद बुक दी जा रही है कि आपकी फीस जमा कराइए। आज आर्थिक स्थितियाँ इतनी बिगड़ चुकी है व्यापार की या नौकरी पेशा लोगों की कि वहाँ पचास परसेंट लोगों की सैलरियाँ चली गई है, पचास परसेंट कटौती हो चुकी है सैलरी में, फिर भी और विद्यालयों ने भी अपने अपने स्टाफ को पचास प्रतिशत तक सैलरी अपने अध्यापकों की काटी है, उनके कर्मचारियों की काटी है, फिर भी उन्होंने अभिभावकों से पूरी फीस वसूलने का एक पूरा एक एजेंडा बना रखा है। उन्होंने एक यूनियन बना के इस टाइप से कर रखा है कि अभिभावकों पे मानसिक दबाव डाला जा रहा है और व्हाट्सएप या सोशल मीडिया के माध्यम से जो ऑनलाइन पढ़ाई की जा रही है उसके अंदर भी बच्चों को एक मैसेज दिए जा रहे हैं, बार बार रोज़ाना मैसेज आते हैं कि आप ये अपने अकाउंट नंबर दिए जा रहे हैं कि आप अपने अभिभावकों से बोल के ये फीस वहाँ जमा कराइए। जब आर्थिक स्थितियाँ बिगड़ चुकी है या पढ़ाई नहीं हो रही है तो फिर बच्चों को किस तरह से वहाँ पैसा जमा करेंगे। आज हर आम आदमी की समस्या है, हर आम आदमी आर्थिक रूप से वैसे ही जूझ रहा है, फिर मानसिक रूप से तनाव लेके पता नहीं क्या स्थितियाँ होगी, क्या करना चाह रहे हैं आदमियों की, कुछ स्थितियाँ बिगड़ने वाली है। इसे अभी प्रशासन का सहयोग चाहिए हमें। इसी आशा के साथ हम लोग यहाँ आज आए हैं कि हमें कुछ यहाँ उनका सहयोग मिले और इन निजी स्कूलों पे थोड़ा सा दबाव बनाकर जहाँ तक हो सके, जब तक विद्यालय नहीं चले तब तक फीस के लिए अभिभावकों का एक सहयोग प्रदान करें। हमारा यही सहयोग हमें यही चाहिए।
Stay updated always with Bhilwara Lokvani News app.
हम लाते हैं ब्रेकिंग न्यूज़ आपके लिए हर दिन। कभी भी कहीं भी देखें ताज़ा खबरें आपके मोबाइल पर। देखें न्यूज़ वीडियोस किसी भी टाइम। हमारे साथ जुड़े रहे और डाउनलोड करें Bhilwara Lokvani app, available on Play Store. Download now. और सब्सक्राइब करना ना भूलें आपका अपना भीलवाड़ा लोकवाणी यूट्यूब चैनल।